नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम मुद्दा आपका। आज हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर मतदाता सूची प्रावधान की। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जम्मू जिला प्रशासन ने एक नए आदेश में जम्मू जिले में एक साल से रह रहे लोगों के लिए मतदाता सूची में अपना नाम लिखाना आसान कर दिया है। फोटो मतदाता सूचियों के विशेष सारांश संशोधन का कार्य 18 सितंबर से जारी है। 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद नाम जोड़ने की कवायद पहली बार की जा रही है। जम्मू कश्मीर में मतदाता बनने और मतदाता सूची का मुद्दा चुनाव की दृष्टि से खासा अहम है। जम्मू कश्मीर में परिसीमन आयोग की रिपोर्ट लागू होने के बाद विधानसभा सीटों की संख्या का मुद्दा भी खासा महत्वपूर्ण है। परिसीमन आयोग की रिपोर्ट और मतदाता सूची को लेकर दिशा निर्देशों के क्या मायने हैं, मुद्दा आपका में आज इसी पर चर्चा करेंगे, इसको समझने की कोशिश करेंगे। खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मौजूद हैं जम्मू कश्मीर नाव के संपादक Hardeep Lashkary जी हमारे साथ उपस्थित हैं इस समय। हरदीप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। साथ ही हम बात करेंगे भारत निर्वाचन आयोग के पूर्व डीजी अक्षय राउत जी से। अक्षय जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। और हमारे साथ जुड़े हुए हैं जम्मू के पूर्व मेयर चंद्रमोहन गुप्ता जी। चंद्रमोहन जी, आपका भी आ, स्वागत है। और शुरुआत चंद्रमोहन जी मैं आप ही से ही करूंगा। आ, ये जो जम्मू को लेकर फैसला आया है मतदाता सूची के संदर्भ में, इसको आप कैसे देखते हैं, इसके क्या मायने हैं, क्या असर होने वाले हैं इसके?
जी, ये बहुत अच्छा फैसला है। जो लोग कई सालों से यहाँ रह रहे हैं उनको अपना वोट का हक नहीं है।
जी।
जो यहाँ काम करते हैं, मेहनत करते हैं और लोगों की सेवा करते हैं, ये जो एचएम साहब ने जो फैसला किया है कि उनको जो एक साल से यहाँ रह रहे हैं, एक साल से ज्यादा रहे हैं, वो अपना वोट बना सकते हैं।
जी।
और मैं कहूँगा कि हर एक आदमी चाहता है, वो बचपन बाल्यकाल से जम्मू कश्मीर की तरफ आ रहे हैं, यहाँ काम कर रहे हैं, सेवाएं सेवाएं दे रहे हैं हर फील्ड के अंदर। उनको आज अपने अगर वोट का हक मिलेगा और जहाँ जो एक साल से जहाँ रह रहा है वो अपना वोट जहाँ डालना चाहता है, घर तो वो जा नहीं सकता है जब वहां पे वोटिंग होती है।
जी।
हर एक आदमी इतना किराया अफोर्ड नहीं कर सकता है।
जी।
हर एक आदमी को इस लोकतंत्र के अंदर हक है कि अपने मतदान करे और ये बहुत बड़ा फैसला है। मैं बहुत बड़ी बधाई अपने पीएम साहब को और माननीय एचएम साहब को ये बहुत बड़ी बधाई दूंगा।
जी आ, लेकिन अक्षय जी, आप कैसे देखते हैं इस पूरे पूरी प्रक्रिया को? मतदाता सूची में अपना नाम लिखाना आसान कर दिया है, ये जो आसान शब्द है इसके क्या मायने हैं, क्या क्या इससे संकेत है?
इस बात से मैं थोड़ी सी चकित हूं और जो मेयर साहब ने जो बोला, मैं उसके साथ संपूर्ण सहमत हूं कि लोगों का जो डेमोक्रेटिक एस्पिरेशन है, इलेक्शन में भाग लेने का अधिकार है, वो बिल्कुल जायज है। और शायद आर्टिकल 370 वगैरह जो कार्रवाई हुआ उसके पहले, उससे ये जो भी representation of the people act देश भर लागू होता है, वो union territory of Jammu Kashmir से भी लागू हो गया, तो वो तो बहुत ही अच्छी बात है।
जी।
इसलिए लेकिन आप और हम सबको पता है कि जो ऑर्डिनरीली रेसिडेंट होते हैं, जहां भारत की जो इलेक्शन के कानून के तहत जो ऑर्डिनरी रेसिडेंट होते हैं उनको वोट के अधिकार मिलना चाहिए।
जी।
वो सब जगह था, अभी जम्मू एंड कश्मीर भी हो गया, बहुत अच्छी बात है। और उसी के लिए स्पेशल summary revision चल रहा है, आपको पता है, और इसका फाइनल लिस्ट जो है इस महीना के अंत तक निकलेगा, ये भी अच्छी बात है।
जी।
और सबसे बड़ी अच्छी बात है, एक बड़ी पहल की तहत जो पहले था कि जनवरी फर्स्ट के रेफरेंस डेट बनाकर इलेक्टोरल रोल बनता था, अभी अक्टूबर की एक को रेफरेंस डेट कर बन रहा है। तो जम्मू एंड कश्मीर में जहां की तीन साल से रिवीजन नहीं हुआ है और अभी फिर डिलिमिटेशन के जरिए असेंबली सीट बढ़ा है, तो वहां ये summary revision बहुत बड़ा मायने रखता है।
जी।
इसीलिए क्योंकि बहुत लोग पहले डिप्राइव्ड होकर रहे हैं, उनका नाम अभी लिस्ट में आएगा।
जी। जी।
लेकिन मैं थोड़ा विस्मय चकित इसीलिए हूं, ये जो एक साल वाली हुआ है, क्योंकि पहले जो था कि डोमिसाइल रेसिडेंसी ये, ये कुछ जरूरत नहीं होगा, जो भी वहां काम कर रहा है, पढ़ रहा है, नौकरी कर रहा है, आके रहा है, उसको वोट के अधिकार मिलेगा।
जी।
तो ये जो एक साल से रेसिडेंस का एक सर्टिफिकेट देने की बात बना है, मुझे लग रहा है कि इसका शायद ऑफिसरान कुछ क्लैरिफिकेशन करेंगे। मतलब मैं एक प्रश्न अपने आप को पूछ रहा हूं, उसका मतलब क्या यह है कि जो एक साल से कम है उसको नहीं मिलेगा? ऐसे तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑर्डिनरी रेसिडेंट तक यहां तक बात है कि जो फील्ड लेवल वेरिफिकेशन होके जो मतलब मान लीजिए फ्लाईओवर के नीचे भी रहता है, उसको भी वोट के अधिकार मिलने का प्रावधान है।
जी।
यहां तक बीएलओ जाएगा और इंस्पेक्शन करेगा कि ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, उसको मिलेगा। उसके लिए जो एक साल के रेसिडेंसी सर्टिफिकेट का जरूरत नहीं है।
जी।
और मुझे यह भी लग रहा है कि इलेक्शन कमीशन ने जो ऑर्डर इशू किया है summary revision का, जिसमें कि सात आठ डॉक्यूमेंट का जिक्र है, जो अपना जो इलेक्शन के अधिकारी जम्मू के लोकल उसको री इशू किया है, उसका भी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि वो तो ऑलरेडी जानकारी है, क्योंकि वो आठ डॉक्यूमेंट होना चाहिए। नहीं होगा तो फील्ड लेवल वेरिफिकेशन होके भी हो सकता है।
ये अक्षय जी,
मुझे इससे मुझे लग रहा है कि थोड़ी सी शायद आगे क्लैरिफिकेशन की जरूरत पड़ेगा। क्या ये आसान करने की तरीका है या कोई इसमें डिफिकल्टी लोगों को हो सकता है?
जी।
मुझे लग रहा है कि जो एलिजिबल वोटर है, कोई भी दिक्कत उसको नहीं होना चाहिए, उसको ये अधिकार मिलना चाहिए, चाहे वो एक साल के ऑर्डिनरीली रेसिडेंट अगर हो आरपी एक्ट के अंदर उसको इलेक्ट्रल रोल में आने का, प्रवेश करने का अधिकार और सहूलियत मिले।
जी।
अगर ये ऑर्डर से सहूलियत मिलता है तो अच्छी बात है, अगर उससे कोई क्लैरिफिकेशन की जरूरत होता है तो होना चाहिए।
अक्षय जी, वो आठ दस्तावेज कौन कौन से हैं कि मतदाता बनने के लिए जरूरी हैं?
आप, मैंने जैसे आपको कहा, पूरा भारत भर जो आरपी एक्ट के तहत जो ऑर्डिनरी रेसिडेंट होगा, ऑर्डिनरी रेसिडेंट जो है उसमें जैसे आपने इलेक्शन कमीशन का जो लिस्ट बना हुआ है, पासपोर्ट होना चाहिए, नहीं तो अगर नहीं होगा तो इलेक्ट्रिसिटी बिल होना चाहिए, नहीं तो कोई जमीन जायदाद का रिकॉर्ड होना चाहिए।
जी।
मामूली से मामूली जो छोटा मोटा भी जो आपका आइडेंटिटी है कि वहां आप ऑर्डिनरी रेसिडेंट, वो हो जाना चाहिए। इसके बाद पूरा कमीशन ने खोलकर यह भी प्रस्ताव रखा है, उसके बाद भी और भी कोई डॉक्यूमेंट हो या अपना बीएलओ जाके देख लें कि ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, तब भी मौका मिलना चाहिए। उसी दायरे में ये जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर का है कि एक साल वालों को सर्टिफिकेट मिलेगा, ये मुझे, मैं कन्विंस्ड इस बात का नहीं हूं कि इससे सहूलियत होगा या कोई दिक्कत भी होगा।
जी। जी।
सहूलियत हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, दिक्कत हो तो फिर उसको क्लैरिफाई करके, बेसिकली ये इलेक्शन कमीशन की मनीषा है, no one should be left behind.
जी। चलिए, मकसद मकसद जी।
जो वाजिब है, जिसका नाम इलेक्टोरल रोल में आना चाहिए।
जी बिल्कुल, ये मंशा मंशा यही है, मंशा यही है कि कोई भी नागरिक जो जम्मू कश्मीर में रहता है वो अपने मतदान का प्रयोग करने से वंचित ना रह जाए, मतदाता बने जम्मू कश्मीर का, ये एक मकसद है चुनाव आयोग का और इसलिए ये प्रक्रिया पूरी की जा रही है। लेकिन Hardeep Lashkary जी, सवाल उठाया जा रहा है, मुफ्ती महबूबा जैसे लोग सवाल उठा रहे हैं कि आप बदलना चाह रहे हैं उस भौगोलिक स्थिति को, जनसंख्या की स्थिति को जम्मू की, आ, इसके पीछे आप क्या राजनीति देखते हैं, क्या पहलू आप देखते हैं?
जी, निश्चित तौर पर ये 5 और 6 अगस्त 2019 को जो भारत की संसद ने आर्टिकल 370, आर्टिकल 35 ए को हटाया था, ये उसी का एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। उसी वक्त उसके बाद जब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट लागू हुआ था 31 अक्टूबर 2019 को, तब करीब करीब 890 ऐसे कानून थे जो कि रिपील कर दिए गए थे जम्मू कश्मीर से।
जी।
890 ऐसे कानून थे जो भारत के संसद, भारत के कानून थे जो कि जम्मू कश्मीर में लागू किए गए थे। उसी में the representation of peoples act 5051 ये भी लागू कर दिया गया था। अब जैसे कि बताया कि 2019 के बाद वहां पर इलेक्टोरल रोल जो है वो अपडेट नहीं हुआ था, उसी की प्रक्रिया चल रही है। अब उसमें राजनीति कैसे हो, जो एक प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, एक विधान एक संविधान एक निशान की, एक झंडे की, तो उसको बार बार चोट करने की कोशिश ये कश्मीर के जो सेपरेटिस्ट मेंटेलिटी के जो नेता हैं वो कहीं ना कहीं कोशिश करेंगे, वो अब तक फेल रहे हैं। चूंकि इस बार ये जो आदेश आया है ये जम्मू के, जम्मू क्षेत्र के डीसी का आया है, तो उसने जम्मू को निशाना साधते हुए डोगरा आइडेंटिटी का नाम लेते हुए ये बताने की कोशिश की है कि अब जम्मू के लोग सफर होंगे, जबकि अब जो डिलिमिटेशन प्रक्रिया हुई है उस और जो डिलिमिटेशन के बाद जो अब ये इलेक्ट्रल रोल के अपडेशन का काम है, इसमें जम्मू क्षेत्र का ही फायदा सबसे ज्यादा बेहतर होता दिखाई देता है, क्योंकि इससे पहले जो कहीं ना कहीं दुर्भाव, जो उनके साथ भेदभाव होता रहा है वो अब धीरे धीरे खत्म होने लगा है। अब खत्म हुआ है तो कश्मीर केंद्रित नेता जो है उन्हें अपनी कुर्सी दरकती नजर आ रही है।
जी।
उन्हें लगता है कि जम्मू के लोग कैसे वोट करेंगे, तो उन्हें थोड़ा सा ये फूट डालो राज करो की राज, राजनीति है, उसका छोंक लगाने की यहाँ कोशिश है। और अगर आप देखें तो मुद्दों की भारी कमी है, जमीनी हकीकत डेवलपमेंट में बात नहीं करना, तमाम चीजों पे बात नहीं करना। अब मुझे बताइए कि इससे फायदा किसको हो रहा है? दलित समुदाय उन्नीस सौ अट्ठावन में आ, पंजाब से दलितों का एक बड़ा दलित वहां बुलाए गए एज ए स्वीपर, कहा कि आप स्वीपर करके काम करिए, सफाई करिए, लेकिन उनको 60-70 साल तक सिर्फ सफाई कर्मचारी बनाकर रखा गया, उनको पीआरसी नहीं दिया गया, परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट। और जो जम्मू कश्मीर का अलग संविधान था उसी में जैसे the representation of people act India का है, वहां पर the Jammu Kashmir representation of peoples act 1957, उसमें एक क्लॉज अलग था, देश के संविधान के एक क्लॉज अलग था कि किसी उस व्यक्ति के पास वो वोटर तभी होगा जब उसके पास पीआरसी होगी। पीआरसी एक लाखों की संख्या है जिसको पीआरसी नहीं दी गई, एक लाख से ज्यादा संख्या, जिसमें दलित हैं, जिसमें गोरखा हैं, जिसमें बड़ी संख्या में महिलाएं हैं, जिसमें जिन्होंने अपने राज्य से बाहर शादी कर ली उनको पीआरसी का अधिकार हटा दिया गया, पीओजेके के विस्थापित हैं।
जी।
तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि इनको अधिकार अब मिलने वाला है इस इलेक्ट्रल रोल के अपडेशन के साथ। अब वो voter list में शामिल हो पाएंगे, वोट दे पाएंगे। तो ये अगर दलितों को वोट का अधिकार मिलता है तो दुख किनको हो रहा है ये हमें समझना होगा।
जी, मैं, मैं चंद्रमोहन जी आपसे समझना चाहता हूं इस राजनीति को, क्योंकि बात चाहे परिसीमन आयोग की हो या मतदाता सूची की, आ, कश्मीर के एक आ, कुछ नेता हैं जो लगातार इस पे सवाल उठाते हैं। अगर कश्मीर में, जम्मू में जो वर्षों से लोग रह रहे हैं उनको अगर वोट का अधिकार चुनाव आयोग देने जा रहा है या देना चाहता है कि हर नागरिक अपने वोट का प्रयोग करे, अपने मतदान का प्रयोग करे, मतदाता बने, तो इसमें आपत्ति क्यों? क्या इसके पीछे राजनीति है?
जो जम्मू के साथ भेदभाव हुआ है, विशेषकर जो हमारा सिपाही साथी हुए हैं, ये जो दलितों की बात आ रही थी, तो उनकी क्या हालत थी। उनका बच्चा अगर पढ़ भी जाता था, वो कहीं सफाई कर्मचारी ही काम करता था। गोरखा समाज था, गोरखा समाज सदियों से हमारे यहाँ रहता है, राजा महाराजों के समय आया हुआ है।
जी।
उनको भी पीआरसी का नहीं था, उनका बच्चा भी पढ़ जाता था, जब वो फौज में जाता था या उसको कोई और ऑफिसर नहीं, उनको भी बहुत बड़ा एक अधिकार। वेस्ट पाकिस्तान फौजी जो 47 में पाकिस्तान से जहां जम्मू आ गए थे, उनको भी राइट नहीं था। जो पंजाब में गए, देश के अन्य कोने में गए, उनको राइट था, लेकिन जो जम्मू कश्मीर में आ गए उनको नहीं था, उनको भी अभी अधिकार मिला है। साढ़े पाँच पाँच लाख रुपया उनको मिला है। उनकी जो जमीनें थी, उनकी अलाटमेंट की थी, वो ऐसे बैठे हुए थे, आज उनको भी अलाटमेंट का ऑर्डर वो मिल रहे हैं। ये 370 हटने के बाद, पैंतीस से हटने के बाद, और जो नया डिलिमिटेशन हो रही है उसके बाद उन लोगों को राइट मिला है, वोटिंग राइट मिला है जो कश्मीर के लोग हैं।
जी।
अगर मैं महबूबा मुफ्ती के फादर की बात करूं, मुफ्ती मोहम्मद शाहिद की बात करूं, उन्होंने खुद जब चुनाव लड़ा था और भारत पूरा चुनाव देश के अन्य कोने से लड़ा था, मुजफ्फरनगर जब वो एमपी बने थे तो होम मिनिस्टर बने थे। आप लोग बाहर जाके चुनाव लड़ सकते हैं, अगर बाहर का कोई आगे जहाँ चुनाव लड़ेगा या बाहर के जो ऑर्डिनरी लोग जहाँ रहते हैं उनको वोटिंग राइट मिलेगा, तो आपको तकलीफ किस बात की है?
जी।
उनकी कुर्सी खिसकती हुई नजर आ रही है, उनका अब दी एंड हो रहा है, इसलिए उनको तकलीफ हो रही है।
जी। अक्षय जी, मैं आपसे समझना चाहता हूं कि अक्सर इस तरह के सवाल जम्मू कश्मीर के संदर्भ में कुछ नेता उठाते हैं, बात चाहे परिसीमन की हो या मतदाता सूची की। अब सवाल डोगरा का उठा दिया गया है, क्या आप इसके पीछे क्या पहलू देखते हैं?
ये स्टेट ही डोगरों का, डोगरों का था। डोगरों ने, महाराजा गुलाब सिंह ने इसको बहुत बड़ा स्टेट किया था, बहुत बड़ा आगे इसकी सीमाएं ले गए थे वो। और उन्होंने यहाँ, मुझे जो ध्यान है, सौ डेढ़ सौ साल पहले यहाँ छोटी छोटी स्टेट्स होती थी, पच्चीस तीस चालीस, और उन सबको इकट्ठा करके, जिस तरह सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पूरे देश की रियासतों को इकट्ठा करके ये राष्ट्र का निर्माण किया था, महाराजा गुलाब सिंह ने इसी तरह जम्मू कश्मीर को छोटी छोटी स्टेट्स को इकट्ठा करके एक बहुत बड़ा स्टेट बनाया था। आज इसको हम जो झूठी आधा हिस्सा, आधे से ज्यादा पाकिस्तान के पास और चाइना के पास है, हमारे पास आने वाला है। और आने वाले समय में इस बार जो लोगों में एक उत्साह है डिलिमिटेशन के बाद, इतना जबरदस्त है, मैं आपको बता नहीं सकता।
जी।
पहली बार, पहली बार जम्मू कश्मीर के अंदर एक डोगरा चीफ मिनिस्टर बनने जा रहा है। इनको ये तकलीफ हो रही है जो कश्मीर सेंट्रल लीडर हैं उनकी।
मैं इस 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 परिसीमन आयोग की रिपोर्ट पर भी बात करूंगा, आपसे समझने की कोशिश करूंगा, लेकिन पहले अक्षय जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जो मतदाता सूची है उसको लेकर कश्मीर के कुछ नेता, महबूबा जी भी सवाल उठा रही हैं, आप इन सवालों को कैसे देखते हैं?
मैं कोई राजनेता की नाम नहीं लूंगा या राजनीति का भी नाम नहीं लूंगा।
जी बिल्कुल।
मेरा जो डिस्टिंग्विश्ड कलीग्स हैं उस पर कमेंट कर रहे हैं।
जी। जी।
वो मैं इलेक्शन कमीशन का दायित्व के बारे में बता रहा हूं, टेक्निकलिटीज के बारे में। जब राजनीतिक खत्म होता है और पार्लियामेंट में कानून पास होता है, जो आर्टिकल 370 का एब्रोगेशन हुआ है वो होता है, उसके बाद इलेक्शन कमीशन और इलेक्टोरल रोल के काम शुरू होता है। जब डीलिमिटेशन भी हो जाता है उसके बाद शुरू होता है। और कॉन्स्टिट्यूशन के तहत आज जो स्पेशल summary revision चल रहा है, वो बहुत ही जायज है और आम नागरिक वहां जो है ऑर्डिनरी रेसिडेंट हैं, चाहे जहां से भी आए, स्टूडेंट आ सकते हैं, एम्प्लॉइज आ सकते हैं, बाहर से जैसे लेबर की बात हुआ, सैनिटेशन वर्कर की बात हुआ, वो भी हो सकते हैं, जो भी हो, सबको अधिकार मिलना जायज है आरपी एक्ट के अंदर। और इलेक्शन कमीशन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अपना जो काम कर रहा है, और ये ये अक्टूबर वन के रेफरेंस में हो रहा है, ये पॉसिबल नहीं होता अगर उसका भी एक अमेंडमेंट पार्लियामेंट में नहीं होता।
अक्षय जी,
लेकिन आप देखिए, जैसे सही बताया गया, यहाँ के लोग भी जाके दूसरी जगह चुनाव लड़ सकते हैं, अगर और वहां से भी आके यहाँ लड़ने का में क्या प्रॉब्लम होना चाहिए।
अक्षय जी मैं
जो आरपी एक्ट के अंदर होना है वो होना है, बाकी जो राजनीति करना है उसके ऊपर उसके ऊपर मैं कुछ कमेंट नहीं कर रहा हूं।
जी अक्षय जी मैं आपसे आपसे जी
लेकिन आप देखेंगे कि मनोज जी, मैं आपको एक इशारा छोटी बात बता रहा हूं। आज की तारीख में इलेक्शन कमीशन का ये भी प्रयास है, मैं जम्मू एंड कश्मीर के बाहर जाके बात कर रहा हूं कि रिमोट वोटिंग करें, लोग जहां जहां हैं और लोगों को कोई वोट के अधिकार से वंचित नहीं, जैसे कि बिहार मान लो, उड़ीसा मान लो, आसाम मान लो, वहां से जाके बॉम्बे में है, दिल्ली में है, अहमदाबाद में है, तो सूरत में है, उनको भी अधिकार मिलना चाहिए वहां की पंजीकृत होकर वोट देने के लिए। तो जम्मू एंड कश्मीर का मामला क्यों अलग है, नहीं होना चाहिए, और वही काम हो रहा है।
जी मैं आपसे मैं आपसे
लेकिन आज की तारीख में आप इसलिए बात कर रहे हैं, जो कुछ ऑर्डर निकला है, कोई भी ऑर्डर निकले, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर हो या जहां से भी हो, अगर उसी से सहूलियत बढ़ता है तो welcome है, अगर सहूलियत नहीं कम होता है तो और भी सहूलियत करने के लिए क्लैरिफिकेशन होना चाहिए।
मैं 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 आपसे यही चीज समझना चाह रहा था। मैं जानता हूं आपसे राजनीतिक प्रक्रिया जो प्रतिक्रिया है वो मुझे नहीं मिलेगी, मैं राजनीति करना भी नहीं चाहता ऐसे मुद्दों पर। आ, मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं कि क्या जम्मू कश्मीर को लेकर जिस तरह का कुछ नेता सवाल खड़ा करना चाहते हैं, एक भ्रम की स्थिति पैदा करना चाहते हैं कि शायद जम्मू कश्मीर के साथ कुछ अलग से भेदभाव हो रहा है, पूरे देश के लिए चुनाव आयोग की जो प्रक्रिया है वही जम्मू कश्मीर में लागू की जा रही है।
बिल्कुल नहीं, ऐसे कुछ भी चीज नहीं है जो कि डिस्क्रिमिनेटर है, बल्कि uniformity of application of law यही हो रहा है। तो इसीलिए तो भेदभाव का ही बात नहीं, चाहे जो भी करे, चाहे मैं भी करूं, आप करें या राजनेता करें या कोई विशेषज्ञ करे, समीक्षक करें, ये मुझे लग रहा है कि जायज इसीलिए नहीं है क्योंकि जो रूल है आरपी एक्ट तो यूनिफॉर्मली लागू हो रहा है, कोई डिस्क्रिमिनेशन भेदभाव का तो स्थिति इसमें है ही नहीं।
जी बिल्कुल, जैसे बिहार के अगर नागरिक दिल्ली में आके रहते हैं तो दिल्ली में वो वोटर बनते हैं और यहाँ पर वोट देते हैं। वही प्रक्रिया कश्मीर में लागू की जा रही है, जम्मू में लागू की जा रही है। जो जम्मू में जाके लोग रहते हैं उनको भी वोट देने का अधिकार, मतदाता बनने का अधिकार दिया जा रहा है। एक सवाल लश्करी जी, 2002 में जम्मू कश्मीर में परिसीमन आयोग जो की रिपोर्ट जो आनी थी या जिस तरह से होना था उस पर रोक लगा दी गई थी। इस पहलू को आप कैसे देखते हैं, क्योंकि तब तो रोक दिया गया और अब जब परिसीमन आयोग की रिपोर्ट आई है, परिसीमन आयोग के बाद जो चेंजेस हो रहे हैं उस पर सवाल उठाए जा रहे हैं, इस पहलू को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, अगर हम पहले परिसीमन आयोग की रिपोर्ट्स को देखें, जनसंख्या मतगणना जो सेंसस हुए हैं इससे पहले, उससे पहले उस वक्त जो सेंसस हुए होंगे, इन दोनों का मिलान करते हैं तो हमें समझ में आता है कि बहुत सारी गड़बड़ियां, डिस्क्रिपेंसी ऐसी हुई हैं वो voter list में क्षेत्रफल के आधार पर हर एक लेवल पे, और उस पर जो डिलिमिटेशन हुआ है उसमें गड़बड़ियां थी।
जी।
हमेशा ये सवाल उठते रहे कि ऐसा क्या है कि क्षेत्रफल जम्मू का ज़्यादा है लेकिन सीटें कश्मीर में ज़्यादा हैं। जो जनसंख्या है उस पर भी लगातार सवाल खड़े होते रहे कि भाई लगातार जम्मू की जनसंख्या एक तरह से स्टेगनेंट हो गई है, स्थिर हो रही है, जबकि कश्मीर के कुछ इलाकों की संख्या जबरदस्त बढ़ रही है और फिर उस पर डिलिमिटेशन होता है। तो ये बात समझ में आ गई थी कश्मीर केंद्रित नेताओं को कि कहीं ना कहीं ये आगे जाके भांडा फूटेगा, लिहाजा इस पर रोक लगा देते हैं। अब तक जो डिलिमिटेशन है जिसमें के कश्मीर केंद्रित नेताओं, कश्मीर में ज़्यादा सीटें हैं, कश्मीर का वर्चस्व है, तो उसको ही कायम रखते हैं 2028 तक। अगले 2028 तक उन्होंने इस पर पाबंदी लगा दी, बाद में देखेंगे। लेकिन जब बार बार मैं कह रहा हूँ 5 अगस्त 6 अगस्त को ही सब कुछ हुआ था, उसके बाद तो ये कंटिन्यूएशन है। अभी भी जो हो रहा है वो उसी दिन हुआ था कि अब देश जम्मू कश्मीर में भी वही कानून लागू होगा जो जम्मू कश्मीर जो कि देश के अन्य हिस्से में है, जो शेष भारत में है। तो आज जो जो आदेश जारी हुआ कुछ नया नहीं है, उसमें सिर्फ इतना कहा गया है कि भाई जो वोटर्स लिस्ट जो अपडेशन हो रही है उसमें एलिजिबिलिटी ये ये लोग हैं, ये उनको एलिजिबल माना गया है। अक्षय राव जी ने सही कहा कि एक साल ये नया ही उसमें एडिशन है, जबकि एक साल की भी जरूरत नहीं है। कोई वहां पर ऑर्डिनरी ऑर्डिनरीली रेजिडेंट है तो वो उसको वोट देने का अधिकार मिलेगा। भाई वो वहां पर टैक्स दे रहा है, वो वहां पर रहता है, उसको सड़कें अच्छी चाहिए, उसको गली, उसको आ, तमाम तरह का डेवलपमेंट उसको चाहिए, तो ये उसका अधिकार है। हाँ, बस वो दूसरी जगह वोटर, ऐसे नहीं हो सकता कि मैं दिल्ली में भी वोटर हूं, मैं जम्मू कश्मीर में भी हो जाऊंगा। लेकिन ऐसा अब होने लगा है। अब इनको दिक्कत इसलिए हो गई कि डीलिमिटेशन के बाद इन्हें समझ में आ गया कि इनकी सत्ता जा चुकी है, तो लिहाजा जम्मू में कहीं ना कहीं आग भड़काने की ये कोशिश थी, उसमें भी नाकामयाब रहेंगे। और इलेक्ट्रोल इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोल रोल के बाद कहीं ना कहीं इलेक्शन की जो बात हो रही है, नॉर्मलसी की जो बात हो रही है, नॉर्मलसी नहीं चाहिए, चाहिए तो वो कि दिक्कत आतंकवाद बढ़े और फिर वोटिंग परसेंटेज 20 से भी कम हो, 15 हो, 12% हो, तब उसमें कहीं ना कहीं अपने पॉकेट में ये वोट करा दें और वहां पर ये जीत जाएं। ऐसा होता रहा है पिछले पिछले 70 सालों में। तो अब दिक्कत तो निश्चित तौर पर होगी और वो दिख भी रहा है लगातार, लेकिन वो अब आगे ये चलने वाला नहीं है। जो देश के अन्य राज्यों, जो जो एक मतदाता होने के नाते मुझे दिल्ली में अधिकार है, यूपी में है, महाराष्ट्र में है, वही जम्मू कश्मीर में भी है, और वो अधिकार, वो जो प्रक्रिया है वो चल रही है, उसमें रुकावट कुछ नहीं है। कोई कहे कि 20 लाख जुड़ेंगे, कोई कहे 15 लाख जुड़ेंगे, वो सेकेंडरी है, लेकिन एक बड़ा काम हो रहा है जम्मू कश्मीर।
जी चंद्रमोहन जी, इस पहलू को मैं आपसे भी समझना चाहूंगा, क्योंकि परिसीमन आयोग की रिपोर्ट के बाद जम्मू कश्मीर में विधानसभा सीटों का जो स्वरूप बदला है उसको लेकर भी तमाम तरह के सवाल खड़े किए जा रहे हैं। आप कैसे देखते हैं जो परिसीमन आयोग की रिपोर्ट आई, जिस तरह से सीटों का बंटवारा हुआ है, आप कैसे देख रहे हैं?
बहुत अच्छा हुआ है और लोगों की इच्छा अनुसार हुआ है। और जो हमारा आयोग था, कमीशन ने बार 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 सब लोगों को पूछा है, राय ली है, उसके बाद ये सारा हुआ है। लेकिन इससे पहले ये जो लोग डिलिमिटेशन करते रहे किसी को पूछते नहीं थे, तो आज पहली बार ऐसा हो रहा है, लोगों को हक अपना मिल रहा है। जम्मू, ये नहीं सिर्फ जम्मू कश्मीर पूरे को, यूटी को, और बहुत अच्छा हो रहा है। इन्होंने जो, जो पहले धंधे किए हैं, मुझे याद है मैं जम्मू म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की बात करूं जिसका मैं मेयर था, तो वहां हमने पचास हजार वोट बनवाए थे आज से 2010 में, और इन्होंने जब प्रिंटिंग की बारी आई पचास हजार वोट ही काट दिए हमारे। जो कितनी मेहनत से एक वोट जाके बनता है घर घर जाकर, किसी का पीआरसी लेकर, किसी का ये लेकर, उस वक्त की बात कर रहा हूँ। हर पूरे पचहत्तर सत्तर साल इन्होंने हमारे साथ छल कपट किया। ये जो तीन परिवार हैं, बार बार हम लोग कहते हैं तीन परिवारों का बारी बारी ये राज बांट के करते थे, और देश का, पूरे देश का जो पैसा था, जो देश का इनकम टैक्स जो लोग थे, ये सारा पैसा इनकी पॉकेटों में जाता था और ये सारा पैसा बाहर ले जाते थे। और जम्मू कश्मीर का जो आम नागरिक था वो गरीब से गरीब होता गया और ये अमीर से अमीर होते गए तीन परिवार।
जी आ, बिल्कुल, 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद एक बड़ा बदलाव जम्मू कश्मीर में देखने को मिल रहा है। बात चाहे विकास की दृष्टि से हो या चुनाव की दृष्टि से बात की जाए, लोकतंत्र की बात की जाए, जम्मू कश्मीर में एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। आप तीनों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया, हमसे बात की, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। तो आज हमारे इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।